भांग की। तो ये भांग जो है कुमायूं और गढ़वाल के क्षेत्र में काफ़ी उग जाती है। इसकी खेती नहीं होती क्योंकि ये नशे या नशीले पदार्थ में इसकी गिनती होती है, इसलिए सरकार ने इस पर प्रतिबंध लगा रखा है। नहीं तो पहले के इधर जो गढ़वाली और कुमायूं लोग थे इससे वस्त्र और चटाइयाँ इससे बुनते थे और अपने घर का खर्चा भी इससे चलाते थे। मगर इसके नशा करने से कुछ लोगों को देखते हुए सरकार ने इस पर प्रतिबंध लगा दिया है, इसलिए इस भांग की अब खेती नहीं होती। भांग ये स्वतः ही उगाती है बारिश के मौसम में। तो ये हमारे पिथौरागढ़, हल्द्वानी, नैनीताल और अल्मोड़ा साइड में काफ़ी मात्रा में मिलती है। तो दोस्तों आप सब जानते हैं कि भांग का नशा ज़्यादातर लोग बीड़ी, सिगरेट, चरस में मिलाकर पीने में ही जानते हैं, मगर इसके औषधीय गुण को नहीं जानते और नहीं पहचानते और उनका फ़ायदा नहीं उठा पाते। अगर दोस्तों हम खाना भी अधिक मात्रा में खाते हैं, अगर सही तरीके से नहीं खाते तो वो भी जहर का काम करता है। इसलिए अगर इस भांग का हम सही मात्रा और सही जगह करें तो हमें उसके बहुत सारे बेनिफिट आपको मिल सकते हैं। तो इसी में हम अगर भांग का देखें कि अगर भांग के इन पत्तियों को, कोमल कोमल पत्तियों का अगर स्वारस आठ से दस बूंद अपने कान में डाल देते हैं तो जो कान में कीड़े हैं या कुछ और है जो जिससे वजह से दर्द हो रहा है वो कीड़े मर जाते हैं और कान का दर्द ठीक हो जाता है। जिन लोगों को अफीम का सेवन करते हैं उनको नींद नहीं आती, उन दशाओं में भांग का सेवन बहुत ही अच्छा है, उनको नींद आने लगती है। अगर हमें मस्तक पीड़ा या सिर दर्द हो रहा है तो इन पत्तों को बारीक पीसकर सूंघने से सिरासूल या मस्तक पीड़ा भी ठीक हो जाती है। जिन माताओं बहनों को हिस्टेरिया प्रॉब्लम है, ये हिस्टेरिया प्रॉब्लम में दो सौ पचास एम जी या दो सौ पचास मिलीग्राम भांग को हींग के साथ सेवन करने से जो स्त्रियों की आवेश जो रोग है उसमें बहुत ही लाभ होता है। जिन भाइयों को दमा है तो दमा में इस भांग के पत्तियों को आप बीड़ी या चिलम में रख के पीने से उसमें ठीक हो जाती हैं। अगर संग्रहणी रोग है, संग्रहणी रोग में आपको बार बार लेटरिन या पेट फूलना, अफारा सा रहता है, तो इस संग्रहणी रोग में आप सौ ग्राम भांग, दो सौ ग्राम सौंठ, चार सौ ग्राम जीरा, तीनों चीज़ों को अच्छी तरह पीस कर छान कर रख लें और इस चूर्ण को अस्सी पुड़ियाँ बना लें। भोजन के आधा घंटा पहले एक से दो चम्मच दही के मिलाकर चाट लें। ये प्रयोग चालीस दिन तक सुबह शाम करें, पुराने से पुरानी संग्रहणी चली जाती है।
अगर आपको बहुत दुबले पतले हो और भूख नहीं लगती और खाने खाने की इच्छा नहीं होती तो आप क्या करें, इस काली मिर्च और भांग को पाँच सौ एम जी चूर्ण के साथ सुबह शाम चाटने से भूख अच्छी लगती है और आपकी सेहत बन जाती है। दोस्तों, आपकी जो बचपन की गलतियां हैं उससे आपकी इंद्रियां टेढ़ी हो जाती हैं, तो उसमें आपको क्या करने हैं, इस गांजे को अरंडी के तेल में पीसकर मूत्र इंद्रियों पर लेप करें, उससे उसका टेढ़ापन भी दूर होता है। जो लोग अर्थराइटिस या गठिया से ग्रस्त हैं उन लोगों को इन बीजों के तेल से मालिश करने से गठिया मिट जाती है। और इस भांग के पत्तों को आप सुखाकर रख लें और उसका चूर्ण बना लें, तो आप जख्म में उसका बुरक दें तो आप देखेंगे कि जल्दी सूख जाती है। दोस्तों, इस गांजे का कुछ दुष्प्रभाव भी होता है। अगर इस गांजे का उपयोग आप ज़्यादा करते हैं तो आपको कई शारीरिक दुर्बलता, नपुंसकता या चरित्रहीनता जैसी प्रॉब्लम हो जाती है। तो आप इन भांग का उपयोग ज़्यादा ना करें, एक निश्चित ही मात्रा में करें, क्योंकि ये एक दुष्प्रभाव भी डाल सकती है। तो जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया थी कि आप खाना भी अगर गलत तरीके से या ज़्यादा खाते हैं तो वो भी एक जहर का काम करता है। तो आप इस भांग का सही उपयोग करें और सही मात्रा में करें तो आपको ज़रूर ही लाभ होगा। अगर किसी कारण इसका हम ज़्यादा उपयोग कर लेते हैं और ज़्यादा नशा हो जाता है तो उन दशाओं में हम नारंगी या अनार का रस, दूध, घी या अमरूद का रस या अमरूद के पत्तों का रस देने से आपके जो भांग का नशा है वो उतर जाता है। तो आप हमारे अगर YouTube channel पे अगर नए हो तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करो और बेल आइकॉन को आप क्लिक करो, क्योंकि मेरी आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहुंच पहले पहुंच सके। और आप मेरी इस वीडियो में आपको कौन सी चीज़ अच्छी लगी या कौन सी चीज़ आपको बुरी लगी उसके बारे में आप ज़रूर हमें कमेंट करके बताएं। आप इन जड़ी बूटियों का लाभ उठाते रहें और स्वस्थ रहें।